नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे चैनल में दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को जरूर दबाईए दोस्तों पुरानिक सास्त्रों में काल गया है कि जिस घर में ज़ाडू का अपमान होता है उस घर में धनकी हानी होती है क्योंकि ज़ाडू में धनकी देवी मा लक्ष्मी का वास माना गया है दोस्तों आज हम ज़ाडू के बारे में कुछ महत्वपोन बाते हैं आप से सेर करना चाते हैं दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आपके घर पर धनकी हानी ना हो दोस्तों विद्वानों के अनुसार ज़ाडू पर पैर लगने से मा लक्ष्मी का अनादर होता है ज़ाडू घर का कच्रा बाहर करती हैं और कच्रे को दरिद्रता का परतिक माना जाता है जिस घर में पूरी शाफ शपाई रहती है वहाँ पर धन, शंपती, शुक, शांती रहती है इसके विपरित जहां गंदगी रहती है वहां दरिद्रता का वास होता है ऐसे घरों में रहने वाले सभी सदिश्यों को कई परकार की आर्तिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है इसी कारण घर को पुईतर साफ रखने पर जोर दिया जाता है ताकि घर की दरिद्रता दूर हो शके और मा लक्षमी की करपा प्राप्त हो शके दोस्तों घर से दरिद्रता रूपी कच्रे को दूर करने के ये जाडू यानि मा लक्षमी हमें धन धान्य शुक शंपती परद करती है दोस्तों वास्तु विज्ञान के अनुशार जाडू सिर्फ घर की गंदगी को दूर नहीं करता है बलकि दरित्रता को भी घर से बाहर निकाल कर घर में शुक्षमर्दी लाता है जाडू का मैतो इससे भी समझा जा सकता है कि रोगों को दूर करने वाली सीतला माता एक हात में जाडू धारन किये हुए हैं दोस्तों यदि भूलवस जाडू को पेर लग जाए तो मा लक्षमी से समा की प्रात्ना कर लe कर लेनी चाहिए जब घर में जाडू का इस्तेमाल नहों तो दोस्तों तब उसे नजरों के सामने से हटा कर रखना चाहिए दोस्तों लगनी चाहिए जब घर में ज़ाडू का इस्तेमाल न हो तो दोस्तों तब उसे नजरों के सामने से हटा कर रखना चाहिए दोस्तों ज़ाडू के कुछ खास चीजें जो हैं ज़ाडू के बारे में उसे आज हम इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों साम के समय सूर्यास्त के बाद कभी भी ज़ाडू नहीं लगाना चाहिए इससे आर्थिक प्रेसानियों का सामना करना पड़ता है दोस्तों ज़ाडू को कभी भी खड़ा नहीं रखना चाहिए क्योंकि खड़ा ज़ाडू घर में कलेस और कला का कारण होता है दोस्तों आपके अच्छे दिन कभी भी खतम नहीं हो इसके लिए हमें चाहिए कि हम गलती से भी कभी जाड़ू को पैर नहीं लगाएं जगर पैर लगाते हैं तो मा लक्षमी रूट कर हमारे घर से चली जाती है दोस्तों जाड़ू को कभी घर के बार विक्रा कर ना फैकें इसको जलाना भी नहीं चाहिए दोस्तों इसे हमेशा अकेल एकांत जगा में रखना चाहिए दोस्तों जाड़ू को कभी भी घर के बार अत्वा छत पर भूल कर भी नहीं रखना चाहिए क्योंकि ऐसा करना असुब माना जाता है कहा जाता है कि ऐसा करने से घर में चोरी की वारदात होने का भय उत्वपन रहता है जाडू को हमेशा छिपा कर रखना चाहिए ऐसी जगर पर रखना चाहिए जहां से जाडू हमें घर या बार के किसी भी सदस्य को दिखाई नहीं दे दोस्तों गो मता या किसी भी जानवर को कभी भी जाडू से नहीं मारना चाहिए या उनको मार कर भगाना कभी नहीं चाहिए दोस्तों अगर घर परिवार के सदस्य किसी खास कार्य से घर से बाहर निकले हो तो उनके जाने के बाद तुरंत ज़ाडू कभी भी नहीं लगाना चाहिए ये बहुत बड़ा अपसकुन माना जाता है ऐसा करने से बाहर गए वक्ति को अपने कारिय में शफलता नहीं मिलती है उन्हें असफलता का मुँ देखना पड़ता है दोस्तों अगर आप नहीं जाडू लाएं तो सनिवार के दिन पुरानी जाडू को वदल देना चाहिए और जो पुरानी जाडू है उसको कहीं एकांत जगा में रख दें घर के मुख्य दर्वाजे के पिछे एक छोटी सी जाडू टांग कर रखना चाहिए जिससे घर में लक्ष्मी की करपा बनी रहती है दोस्तों जो लोग किराएपर रहते हैं वो नया घर किराएपर लहते हैं अत्वा अपना घर बनवा कर उसमें गरव प्रविश करते हैं तब इस बात का ध्यान रखें कि आपका जाडू पुराने घर में ने रह जाएं मानिता है कि ऐसा होने पर लक्षमी पुराने घर में ही रह जाती है और नए घर में सुक्र समर्दी का विकास रुक जाता है तो आसा करता हूं दोस्तों कि हमारे द्यारा दी गई जानकरी आप लोगों के लिए लावदाइक सिद्ध होगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद